एक बिजनेस ओनर की सबसे बड़ी कंफ्यूजन, Facebook ads में कितना बजट डालना चाहिए, कितना ad budget हो, कितना रीमार्केटिंग पे हो, कितना न्यू क्लाइंट acquisition पे हो, कितना बजट branding awareness पे हो। बजट की बहुत बड़ी कंफ्यूजन रहती है भाई, बजट कितना बढ़ाया जाए, कितना कम हुआ जाए, Lead Cost कैसे कंट्रोल होगी। ये Facebook ads का बहुत जबरदस्त गजब का वीडियो रहने वाला है और बहुत लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा। लास्ट वीडियो में हमने डिस्कस किया था इस Facebook ads course में आइडियल कस्टमर अवतार क्या होता है, कस्टमर पर्सोना क्या होता है। अगर आपने ये नहीं वीडियो देखा है तो उसके बाद आप ये वाला वीडियो जरूर देखिएगा। बहुत गजब का Facebook ads course चल रहा है। ऐसी इंफॉर्मेशन मैं दे रहा हूं जिससे लाखों लोगों की प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, चाहे वो फ्रीलांसर हो, एजेंसी ओनर हो या कोई नया बिजनेस ओनर हो, उसके लिए ये बहुत काम का वीडियो है, राइट। सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही रहती है कि Facebook ads पे कितना बजट डाला जाए, कितना बजट कहाँ पे लगाया जाए। बहुत सारे लोग गलती करते हैं, उठा के अपना सारा पैसा branding awareness में डाल देते हैं। तीन चार पांच महीने बाद लाखों करोड़ों रुपए जलाने के बाद सोचते हैं कि यार एक भी Lead नहीं आई, एक भी सेल नहीं आई, क्या हुआ, ये सारा पैसा अब तो वेस्ट हो गया। अगर आप ये वीडियो देख लोगे, ऐसी गलती कभी भी नहीं करोगे। अब सबसे पहले मैं आपको बताता हूं Lead Cost के बारे में। देखो, अगर आपने फेसबुक में हजार रुपए खर्च किए और पांच Lead जनरेट करी, तो चलो कैलकुलेशन करते हैं। एक हजार डिवाइडेड बाय अगर हम पांच कर दें तो दो सौ रुपए की एक Lead Cost आई। तो आप तो खुश हो जाओगे यार। अब आप कहोगे अगर दो सौ रुपए की एक Lead आ रही है तो मैं एक काम करता हूँ, पांच हजार रुपए लगाता हूँ और डिवाइड कर दूं दो सौ से, तो मुझे दिन की पच्चीस Lead आने लगे। क्या ऐसा ही होगा? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, हो ही नहीं सकता। देखो अब मजे की बात है, सबसे जो न्यू बिगिनर्स होते हैं ना, नए नए जो लोग होते हैं, फ्रीलांसर्स होते हैं या फिर नए बिजनेस ओनर है, वो ऐसे एकदम सीधा सीधी कैलकुलेशन लगाते हैं भाई कि हजार रुपए खर्च किए, दो सौ रुपए की Lead आई, अब पच्चीस Lead हमें चाहिए दिन की, इतना पैसा डाल दो। दो दिन बाद देखते हैं, तीन दिन बाद देखते हैं एड अकाउंट में, या फिर जैसे बजट को पांच हजार करते हैं, सुबह देखते हैं यार Lead तो पांच से छह हुई या सात हुई, मतलब Lead Cost जो दो सौ आ रही थी वो छह सौ पहुंच गई। ये क्या हो गया? अब उनके कुछ दिमाग काम नहीं करता है। तो देखो, कभी भी जब भी आप स्केल करोगे, जब भी आप स्केल करोगे, ठीक है, स्केलिंग का मतलब जब भी आप अपना ad budget बढ़ाओगे, आप चाहते हो कि और लीड्स आए और सेल्स आए, कभी भी आपकी कॉस्ट सेम नहीं रहेगी, वो कॉस्ट चेंज होनी है, तय है। आप उसी कॉस्ट में अगर आप ऐड चलाते रहोगे ना, आप नहीं पैसे बढ़ाओगे। दूसरा एक सिनेरियो है, होता है कि भाई मैं एक काम करूंगा, मैं पैसा ही नहीं बढ़ाऊंगा, मैं उतने में चलाता रहूंगा, फिर भी वो Lead Cost बढ़ जाएगी, क्योंकि जैसे ही फेसबुक को राइट ऑडियंस मिलेगी, सही ऑडियंस मिलेगी, सही तरह के ऐड देखने शुरू होंगे, आपको क्वालिटी Lead आना शुरू होगी, फेसबुक समझ जाएगा भाई इसको सही रिस्पॉन्स आ रहा है, पैसा इसका बढ़ना तय है।
तो कभी भी Lead Cost सेम नहीं होगी, ठीक है। Lead Cost अप डाउन होगी डिपेंडिंग ऑन कैसा क्रिएटिव आप यूज कर रहे हो, कौन सी लोकेशन में ऐड चला रहे हो, कैसी ऑडियंस टारगेट कर रहे हो। तो Lead Cost हो सकता है कम भी हो, हो सकता है बढ़ भी जाए, but during the scaling cost आपकी बढ़नी ही बढ़नी है। तो आपको सबसे बड़ी गलती ये नहीं करनी, कभी भी आपको अपना बजट एकदम से नहीं बढ़ाना है। ऐसा नहीं है कि अगर आपका बजट है पाँच हजार रुपए तो जैसे ही आप जिस दिन आप ऐड चला रहे हो तुरंत आप पाँच हजार लगा दो, हजार रुपए लगाओ, पाँच सौ रुपए लगाओ, पंद्रह सौ लगाओ, दो हजार लगाओ, उसको ग्रेजुअली बढ़ाओ रेदर देन एकदम से उसको रातों रात बजट बढ़ा देना या पाँच छह हजार रुपए से ऐड शुरू कर देना। बहुत बार तो मैंने ऐसे देखा है कि लोग पाँच छह हजार से अपने ऐड शुरू करते हैं, जैसे फेसबुक पे मेटा उनको तुरंत डिसेबल कर देता है। वो कहता है भाई कि एकदम से बंदे ने शुरू किया आज, ये एकदम से पाँच हजार छह हजार बजट क्यों लगा रहा है। तो कई बार ये भी रीजन होता है, कहीं लिखा नहीं है बट ये हमने ऑब्जर्व किया है। कभी भी आपको बजट बढ़ाना है आप ग्रेजुअली बढ़ाओ, थोड़ा स्लो जाओ, take it slow, easy, right. Starting में टेक इट स्लो, बहुत उसको तेज मत भागो। अब आते हैं सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, कितना बजट होना चाहिए, कितना बजट खर्च करना चाहिए, ठीक है। तो सपोज हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं, एक लाख रुपए आपका महीने का एडवर्टाइजिंग का बजट है मेटा का एक लाख रुपए। अब आपके तीन पार्ट्स हुए, ठीक है। पहला पार्ट हुआ आपका न्यू क्लाइंट acquisition, जहां से आप लीड्स या सेल्स के ऐड चलाओगे, ठीक है, जहां पे आपने ऑफर्स प्रमोट करोगे, प्रोडक्ट्स प्रमोट करोगे, सबसे इंपॉर्टेंट वही होता है। अराउंड सिक्सटी परसेंट बजट आप वहां पुट कर सकते हो। मतलब कि अगर आपका एक लाख का बजट है तो साठ हजार रुपए आप न्यू क्लाइंट acquisition पे, ऑफर्स प्रमोट करने पे, लीड जनरेशन पे या सेल्स पे लगा सकते हो, ठीक है। उसके बाद दो चीजें और आती हैं। सबसे पहली चीज आती है branding. Branding होनी चाहिए, मतलब आपके ऐड दिखने चाहिए। जरूरी नहीं आप उसी को बेचे जो तुरंत आपका प्रोडक्ट खरीदे, आपको branding पे पैसा लगाना चाहिए। तो बीस परसेंट आप उस पर लगा सकते हो, जैसे कि बीस हजार रुपए, बीस हजार रुपए आपने महीने के लगा दिए नए क्लाइंट्स को फनल लाने पे। उसके लिए क्या आपने branding के ऐड चला दिए, आपने अपनी रील को ही ऐसे ऐड चला दिया, बूस्ट कर दी, आपने अपने रील पे हजार रुपए लगाए, पांच सौ रुपए लगाए, उसको बूस्ट कर दिया, वो रील पांच लाख छह लाख लोगों को दिखी है और उसको आपने रीटारगेट कर लिया, ठीक है। तो बीस परसेंट बजट आप branding पे डाल सकते हो। अब आप branding करोगे, आप लीड जनरेशन करोगे, बहुत सारे लोग कन्वर्ट होंगे, बहुत सारे लोग नहीं कन्वर्ट होंगे। तो बीस परसेंट बजट आप डाल सकते हो रीमार्केटिंग पे, उनको फिर से रीमार्केट करो, फिर से ऐड दिखाओ और फिर से वो कन्वर्ट होंगे। तो देखो ये बजट हर किसी के लिए बहुत फिक्स नहीं है, पर जो मैंने आपको कैलकुलेशन दी है उसको आप यूज कर सकते हो। जैसे कि सबसे ज्यादा बजट किस पे है, सेल्स पे, न्यू क्लाइंट acquisition पे, तो उसी पे रखो। साठ परसेंट है तो उसको कर लो सत्तर परसेंट। देखो पहले ऐसा होता था, आज के दो चार साल पहले मेटा में ऐसा था कि आपको नई ऑडियंस एक्वायर करने के लिए ना पोस्ट, पोस्ट और बूस्ट करने पड़ते थे, branding करनी पड़ती थी। बट आज के टाइम मेटा बहुत तेज हो गया यार, एआई एकदम चालू हो गया है और जिसको ऐड दिखाना है तुरंत ऐड दिखता है, ठीक है। बहुत टारगेटेड हो गए हैं आज के ads, एआई बेस्ड हो गए हैं कंप्लीट। तो आप अपना बजट क्या कर सकते हो स्टार्टिंग, अगर आप न्यू बिजनेस ओनर हो, आपको सेल्स चाहिए, सेल्स चाहिए भर भर के, साठ परसेंट से लेके हटा के अस्सी परसेंट बजट आप लगा दो अपना न्यू क्लाइंट acquisition पे, मत करो branding कुछ टाइम, अस्सी परसेंट लगा दो या फिर सत्तर परसेंट लगा दो, दस परसेंट आप कर दो branding पे और बीस परसेंट कर दो रीमार्केटिंग पे, या फिर अस्सी परसेंट कर सकते हो न्यू क्लाइंट acquisition पे, दस दस परसेंट आप branding और रीमार्केटिंग पे कर सकते हो। तो ये एक आइडियल बजट डिस्ट्रीब्यूशन है जो हम लोग एज अ एजेंसी यूज करते हैं अपने क्लाइंट्स के लिए। भाई इसी तरह की स्ट्रैटेजी हम बनाते हैं। हमारे जो पचास साठ क्लाइंट हैं जो सक्सेसफुल हैं, जो क्लाइंट हमारे चार चार साल पाँच पाँच साल से चल रहे हैं, जैसे ये देखो एक हमारी क्लाइंट है, ये डॉक्टर पूर्णिमा रुद्राक्ष हैं लखनऊ में, ये बोल रही हैं कि पिछले चार साल से हमारे साथ में काम कर रही हैं। सोचो ये क्लाइंट नहीं है यार, क्योंकि मैं ये ना टेस्टिमोनियल वीडियो नहीं या कोई बेचना थोड़ी ना आपको। तो ऐसे में अगर टेस्टिमोनियल दिखाने लगो ना, भर भर के टेस्टिमोनियल पड़े हैं क्लाइंट जो चार साल पांच साल से लगातार हमारे साथ काम कर रहे हैं, क्योंकि हम ऐसी ही स्ट्रेटजीज बना के अपने क्लाइंट को देते हैं और इतना एकदम मेहनत करके ना टीम वूम लगाते हैं और उनके बिजनेस सक्सेसफुल बनाते हैं। आपको कोई भी एजेंसी को पैसे नहीं देने हैं, ठीक है। अगर आप छोटे बिजनेस ओनर हो, आप शुरू कर रहे हो, आप खुद से करना चाहते हो, ये सेम स्ट्रैटेजी यूज करो, क्योंकि मैं ये पचास साठ बिजनेसों पे यूज करता हूँ, ट्राइड टेस्टेड है, वर्किंग है। सेम चीज यूज करो, इंप्लीमेंट करो और अपने बिजनेस को ग्रो करो। Thank you so much.